चौदह जून की श्रद्धा में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि शांति की शक्ति के प्रयोग द्वारा हर कार्य में सहज सफलता प्राप्त करने वाले प्रयोगी आत्मा भवा। एक है हम ज़ोर लगा करके, फोर्स करके, क्रोध को इस्तेमाल करके, रोग को इस्तेमाल करके, हम चिल्ला करके हम काम करवा सकते हैं, लेकिन उसमें हमें बहुत घाटा हो जाता है। सबसे पहला घाटा हमारी सेहत नहीं है, सबसे पहला घाटा है कि हम परमात्मा की नज़र में गिर जाते हैं, क्योंकि हम परमात्मा के गुण नहीं इस्तेमाल करते, हम रावण के अवगुण इस्तेमाल करके अपने आप को सर्वाइव करने के लिए काम करवा रहते हैं इस दुनिया में। और फिर कहते हैं कि क्या करें, दुनिया ही ऐसी है, करना ही पड़ता है। फिर परमात्मा कहते हैं कि बच्चे, तुमने तो रावण की जगह ले ली, तुम तो रावण के साथी बन गए, तुमने मेरा साथ नहीं लिया, तुमने रावण का साथ ले लिया है। तो फिर अब विश्व भर में शांति कैसे आएगी जब हम खुद ही अशांति फैला रहे हैं? तो शांति की शक्ति के प्रयोग द्वारा हर कार्य में सहज सफलता प्राप्त करने वाले प्रयोगी आत्मा भव। परमात्मा कहते हैं शांति की शक्ति को इस्तेमाल करो, प्रयोग करके देखो और सफलता प्राप्त होती कि नहीं होती देखो। समय लगेगा लेकिन हो जाएगी। अब समय के परिवर्तन प्रमाण शांति की शक्ति के साधन प्रयोग में लाकर प्रयोगी आत्मा बनो। साधन क्या है? शुभ भावना, शुभ कामना, वृत्ति, दृष्टि, संकल्प जो हमने कल परसों की वरदान में सुना, वो सब के सब हमारे साधन हैं, अस्त्र शस्त्र हैं शांति के लिए। जैसे वाणी द्वारा आत्माओं में स्नेह के सहयोग की भावना उत्पन्न करते हो, ऐसे शुभ भावना स्नेह की भावना की स्थिति में स्थित हो, उन्हों में श्रेष्ठ भावनाएँ उत्पन्न करो। संकल्प के द्वारा भी हम औरों के अंदर शुभ भावना उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे दीपक दीपक को जगा देता है। अगर हम खुद जगे हुए हैं, आत्मा spirituality से हम औरों को जगा सकते हैं। आप एक दिए से दूसरे दिए को जला सकते हो। ऐसे आपकी शक्तिशाली शुभ भावना औरों में सर्वश्रेष्ठ भावना उत्पन्न करा देगी। लेकिन अगर आप औरों के प्रति अशुभ भावना रखते हो, क्रोध रखते हो, उनके प्रति घृणा नफरत रखते हो, तो फिर वो जो वाइब्रेशन को जाएगी वही वो बैक करेंगे आपको। तो इससे अच्छा है कि हम उनके प्रति शुभ भावना, शुभकामना रखें, हम उनको माफ़ करें, अपने आप को भी माफ़ करें। अपने आप को माफ़ करना मतलब कि अपवित्र संकल्प सोचना छोड़ देना, इसको कहते हैं अपने आप को माफ़ करना, है ना, अपने ऊपर दया करना। इस शक्ति के, इस शक्ति से स्थूल कार्य में भी बहुत सहज सफलता प्राप्त कर सकते हो। स्थूल कार्य में भी, सिर्फ स्पिरिचुअल कार्य नहीं, अपने फिजिकल कार्य में भी, अपने लौकिक कार्य में भी हम कर सकते हैं। कैसे? शुभ भावना, स्नेह की भावना रखें। किसी के प्रति अगर हमारी घृणा भाव है बहुत समय तक, तो हमारा उनके साथ में कर्म बंधन बन जाता है, हम कार्मिक अकाउंट्स में फंस जाते हैं। परमात्मा कहते हैं शुभ भावना रखो और स्नेह की भावना रखो। जब भी वो व्यक्ति याद आए, वो परिस्थिति याद आए, तो उनको आप क्या दो, उनको आप दिल से परमात्मा के साथ मिलकर के उनको दुआएं दो, अकेले नहीं। बाबा, मेरे प्यारे शिव बाबा, ये आत्मा बच्चा आपका बच्चा है और मेरा आत्मा आत्मा भाई है, इसका कल्याण हो, ये सुखी रहे, शांत रहे, खुश रहे, संतुष्ट रहे, बस ऐसे।
परमात्मा कहते हैं फिर इस शक्ति से स्थूल कार्य में भी बहुत सहज सफलता प्राप्त कर सकते हो। सिर्फ प्रयोग करके देखो, करो, प्रयोग करते हुए जाओ, प्रयोग करते हुए जाओ, और एक्यूमुलेट होता जाएगा, वो पावर एक्यूमुलेट होती जाएगी purity की, शुभ भावना और स्नेह की भावना की, और उसका इफेक्ट आएगा ही आएगा। omshanti.